नमस्कार दोस्तों, मैं ओम प्रकाश अवसर। आज हम हैं यूपी के श्रावस्ती पे और श्रावस्ती पे हैं हम जेतवन पे। और जेतवन पे हम जो हैं, जेतवन के तमाम जो पूर्व अवशेष हैं, उन अवशेषों को देख रहे हैं, जहाँ पे मंदिर निर्माण हुआ था आठवीं और दसवीं सदी पे, जहाँ पे कनिष्क ने बनवाया था, फिर गुप्तकालीन है। तो इन मंदिरों के जो भग्नावशेष हैं, इन मंदिरों के जो हिस्से हैं, उनको हम देख रहे हैं जो खुदाई से प्राप्त हुआ है। और कहा जाता है कि भगवान बुद्ध जो हैं यहाँ पे 24 साल रहे हैं और यहाँ पे ही उनको जो है अंगुलीमाल से उनकी मुलाकात हुई है, उसका भी वीडियो हमने अलग से लगाया है। साथ ही अनाथ पिंडक जो है उन्होंने खरीद कर ये ज़मीन बुद्ध को दान दी थी और उन्हीं के याद में बाद के जो बौद्धिस्ट राजा थे उन्होंने इन भवनों का निर्माण कराया था, इनको तीर्थ स्थल पे जेतवन को परिवर्तित किया था। तो चलिए मैं आपको जेतवन दिखाता हूँ पूरा, लेकिन उससे पहले कहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। तरीके ये हैं कि आप ये जो वीडियो चलिए, वीडियो के निचले हिस्से पे लाल रंग पे सब्सक्राइब का बटन है तो वहाँ जाकर क्लिक कर दे, बाजू पे बेल आइकन है तो वहाँ उंगली रख दें, इससे हो गए आइंदा जब भी वीडियो पोस्ट होगी तो आपको जानकारी मिल सकेगी, नोटिफिकेशन मिल सकेगा। साथ ही कहूँगा ये वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक जरूर कर लें। तो चलिए आगे पूरा जेतवन आपको दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा है जरा मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। स्तूप आठ, यहाँ पर विभिन्न कालों के ऊपर निर्मित दूसरा स्तूप स्थित है। यहाँ से बोधिसत्व की एक मूर्ति अभिलेख से ज्ञात होता है और यह कुषाण कालीन है, मतलब कनिष्क के ज़माने की है। आ, मूर्ति शिवधर तथा उसके भाई द्वारा श्रावस्ती के जेतवन में स्थापित की गई थी। इसे मथुरा के एक मूर्तिकार ने बनाया था। आ, दूसरे अभिलेख में नौवीं और दसवीं सदी की लिपि बौद्ध मंत्र में लिखा है। पूर्ववर्ती स्तूप वृत्ताकार तथा परवर्ती स्तूप वर्गाकार है। अब जैसे मथुरा की जब बात हो रही तो आपको बता दें कनिष्क की जो राजधानी थी वो मथुरा थी, आ, इसलिए यहाँ पे मथुरा का आ, बात आ रहा है सामने। और ये है एक और स्तूप एच। स्तूप अत्यधिक पवित्र था। इस तथ्य से प्रमाणित होता है कि इसका न केवल कई बार पुनर्निर्माण हुआ, अपितु यह गंधकुटी के ठीक सामने अवस्थित था और स्तूप के कुछ अंश गुप्तकालीन, जबकि इसके सबसे निचली बुनियादें इससे भी पूर्ववर्ती हैं, यानी गुप्त से भी गुप्त वंश से भी पुराने हैं। ये जो दिखा रहा है आपको, जो एरिया देख रहे हैं स्तूप का, वो आप गुप्त वंश से पहले के हैं, जो नीचे के हिस्से हैं, यानी कि कुषाण कालीन है, कनिष्क के ज़माने से है। तो ये देख रहे हैं आप, पूरा आपको दिखाई दे रहा है और सामने बौद्ध भिक्षु भी आपको दिखाई दे रहे होंगे, भंते दिखाई दे रहे हैं। और इधर भी लिखा है, इधर भी कुछ लिखा है। मैं आपको वो पढ़ाने की पहले कोशिश करूँगा, बाद में आ, समझाने की कोशिश करूँगा। कोई मिलेगा तो मैं बाद में उनसे पूछूंगा। ये देखिए, ये लिखा है मंदिर टू। ऐसा विश्वास किया जाता है कि गंध गंधकटी के मूल स्थान इस मंदिर में स्थापना हुई थी। अनाथ पिंडक जो यहाँ के श्रेष्ठी थे, द्वारा जेतवन महाविहार की स्थापना के समय निर्मित गंधकुटी कोशमकुटी के समान ही जेतवन के पवित्र स्थानों में से एक था, जिसे बुद्ध ने स्वयं के उपयोग से गौरवान्वित किया था। इसके निचले हिस्से वाले भाग को गुप्तकालीन माना जाता है और इन भग्नावशेषों के महत्वपूर्ण अंग इसमें स्थित हैं। यह पूजा गृह तथा उनके सम्मुख स्थित पूर्वाभिमुखी सभा मंडप है। यह भवन जेतवन के सभी भवनों में सर्वाधिक अलंकरण युक्त था। ऐसा विश्वास किया जाता है कि गंधकुटी एक समय में सात तल युक्त काष्ठ निर्मित भवन था। मतलब का काष्ठ मतलब लकड़ी से निर्मित भवन था, जिसे बुद्ध की चंदन की, जिसमें बुद्ध की चंदन की मूर्ति प्रतिष्ठापित थी। फाहियान ने दो फाहियान ने दो तल वाला ईंट निर्मित भवन को ही देखा था। ह्वेनसांग को या ईंट निर्मित भवन के भग्नावशेष मात्र ही, ही दृष्टिगत हुए थे। पूजा गृह जो है, पूजा गृह दो दशमलव एट फाइव मीटर का वर्गाकार कक्ष है, जिसके भीतर एक ईंट निर्मित चबूतरा है। या स्पष्टता एक विशाल काय मूर्ति की पीठ रही होगी। आ, तो ये जो देख रहे हैं टेंपल टू, ये आपको दिखाई दे रहा है सामने टेंपल टू जो आप देख रहे हैं, ये इधर आपको दिखाई दे रहा है। और ये है टेंपल टू का पूरा, मैं एक बार पूरा ले लेता हूँ जिससे आप आसानी से इसको पढ़ सकें और आपके काम आ सके कभी जीवन पे। ये हमारा उद्देश्य है। ये देख रहे हैं टेंपल टू के लिए, और टेंपल टू का हिस्सा आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये है, ये। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे आपको दिखाते हैं। हो सकता है वीडियो की लंबाई थोड़ी ज़्यादा हो जाए, लेकिन ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जगह है और जो आप समझ सके, ये हमारी कोशिश है कि पूरी जगह आप समझ सकें और आपको इसकी बनावट समझ आ सके कि कितना बड़ा एरिया इस जगह पे रहा होगा। ये हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे और बुद्ध से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें इस स्थान पर देखने को, समझने को और हमारा अतीत जानने को आपको मिलेगा। ये एक और लिखा है, वो आप देखिए, क्या लिखा है, संघाराम एफ और जी, संघाराम क्रम संख्या जी की भू स्थित दीर्घायत है और इसमें 24 को कोठरियां हैं, मतलब 24 कमरे हैं जिनके सामने चारों ओर बरामदा है। संघाराम की भूस्वामी भू स्थिति वर्गाकार है, इसमें 22 कोठरियां हैं और एक प्रवेश मंडप है और इसके पार्श्व आयताकार कक्ष हैं। उपलब्ध तैथिक सामग्री के आधार पर इन संघारामों को कुषाणकालीन माना जाता है। ये कुश ये संघाराम गुप्त से गुप्त में भी प्रयोग प्रयुक्त गुप्त काल में भी प्रयुक्त होते हैं और यहाँ एक पात्र में लगभग 150 कुषाणकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं, जिसमें हाँ हुए थे, जिसमें कनिष्क और हुनिष्क तथा वासुदेव के भी सिक्के सम्मिलित हैं।
गुप्त काल हुए थे।
कनिष्क का मतलब आप समझ गए, सम्राट कनिष्क की का बनाया हुआ है, ऐसा कहना है। और आपको मैं आगे चल के दिखाता हूँ जो परिस्थितियाँ हैं और जिस तरीके के आपको दृश्य दिखेंगे, बहुत ही रोचक दृश्य है और ये सब खुदाई से निकला हुआ दृश्य है जो आप देख रहे हैं, गजब का दृश्य है। देख के मन गदगद हो जाता है। और ये है हमारा हिंदुस्तान जो आपको दिखाई दे रहा है पूरा। और ये सामने आप देख रहे हैं, ये हमारी अतीत है, गौरवशाली अतीत की कहानी। आ, इस जगह से आ, ये सारे जो टूटे फूटे ईंट है हमारे गौरवशाली इतिहास की कहानी कहते हैं। और मैं चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको मैं दिखा सकूँ, यहाँ से आप अपने घर बैठे ही जेतवन देख सकें और श्रावस्ती का जिस तरीके से बौद्ध विहार है वो देख सकें और समझ सकें। ये हमारी कोशिश है और घूम घूम के दिखाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि किस तरीके से बना हुआ है, ये आप इस वीडियो पर समझ सकें, ये मेरी कोशिश है। और जितना भी हो आ, मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। साथ साथ अगर ये आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं और भारत के गौरवशाली अतीत से प्यार है तो ये वीडियो शेयर ज़रूर करें और ये यूट्यूब पर भी देख रहे हैं तो शेयर ज़रूर करें। और चलिए आगे चलते हैं और लोगों से भी बात करने की कोशिश रहेगी, लेकिन पहले पूरी जगह मैं दिखा दूँ आपको। आगे मैं दिखाता हूँ, कुछ फॉरेनर्स हैं आ, जो बुद्ध के फॉलोअर हैं और आगे वो बैठे हुए हैं, मैं उन तक लेके चलता हूँ आपको। और आगे बैठ के मेडिटेशन कर रहे हैं, मैं उन तक आपको लेके चलता हूँ। तो दोस्तों जैसे ये है आठ नंबर स्तूप है और हमारे साथ एक सज्जन है, ज़रा इनसे पूछते हैं आ, कि इनको कैसा लग रहा है और कहाँ से हैं, ये हम समझने की कोशिश करते हैं। तो भाई साहब आप कहाँ से हैं?
गोंडा डिस्ट्रिक्ट से हैं।
गोंडा डिस्ट्रिक्ट से।
हाँ।
अच्छा, यहाँ से कितना दूर है गोंडा?
Near about forty kilometres.
तो यहाँ आते रहते हैं कि पहली बार आए हैं?
First chance.
First chance आए हैं।
Yes.
अच्छा अच्छा, तो कैसा लग रहा है ये जगह?
ये जगह हम लोगों को बहुत अच्छा लगा है और मतलब हम सुनते रहे थे बचपन से ही, लेकिन देखने का सौभाग्य आज प्राप्त हुआ है।
हाँ। अच्छा, सौभाग्य आज प्राप्त हुआ है।
यस, बहुत अच्छा लगा।
अच्छा लगा ये जगह? अच्छा, आ, तो आप आते रहते हैं?
हाँ। नहीं नहीं, फर्स्ट चांस आए हैं जैसा कि बताया।
फर्स्ट इसके इस जगह के बारे में क्या जानते हैं?
यही जानते हैं कि यहाँ महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी।
नहीं, ज्ञान की प्राप्ति तो गया पे हुई जी।
यहाँ मतलब रहे हैं हाँ।
यहाँ पे रहे हैं बुद्ध? हाँ रहे हैं बुद्ध है ना?
हम्म।
तो आ, इनके साथ और हैं। आप पूछते हैं कैसा लगा ये जगह?
अरे बहुत अच्छा लगा मुझे ये जगह।
अच्छा तो कितना जानते हैं बुद्ध के बारे में क्या जानते हैं?
हाँ। अरे ज़्यादा वैसे कुछ नहीं जानते फ़िलहाल अब फ़र्स्ट चांस आए हैं यहाँ पे।
तो वो तो अपने लाइफ का ज़्यादातर हिस्सा श्रावस्ती पे रहे हैं गोंडा भी शायद श्रावस्ती।
नहीं मैं बाराबंकी की हूँ।
तो बाराबंकी भी तो दूर थोड़ी है जब जापान जान जाता है तो बाराबंकी नहीं जाने का क्या?
अरे नहीं तो वैसे भी मेरे पास टाइम नहीं था। फ़र्स्ट चांस हाँ।
टाइम नहीं है। अच्छा कहाँ तक पढ़ी है?
अरे मेरा जैनम फाइनल है।
फाइनल है।
हाँ।
अच्छा तो भाई ज़रा हिंदुस्तान टाइम निकाले और बुद्ध हमारे यहाँ से हैं ज़रा समझ लें जब जापान वाले समझ सकते हैं तो हम यहीं से हैं। तो ज़ाहिर है कि हम समझें।
सही कह रहे हैं सही कह रहे हैं।
तो धन्यवाद मैं Om Prakash अवसर।
Thank you thank you.